नमस्कार दुस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सब का आपके अपनी चैनल इस पर्ष क्लासेज में दुस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे टॉपिक की जो कि पेड़ागोजी के सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए भी इंपोर्टेंट है साथ जो आपको एक नेक्स्ट एक्जाम रह रहा है टीचर टीचिंग एंड टेक्नलोजी उसका भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है तो इस वीडियो का उध्यान से देखना इसलिए भी ज़रूरी होता है कि आपके कल के एक्जाम में तो काम आई गई साथ में आने वाला है और उसमें सारा ही स्लेबस एक तरह से इंपोर्टेंट लगता है देखने के लिए उसमें कुछ भी हम छोड़ नहीं सकते तो इसको अभी कर लीजेगा कंप्लीट कर लीजेगा तो वीडियो को पूरी देखेगा और ध्यान से देखेगा साथ साथ दोस्तों मैं आपको पत सभी टॉपिक्स को यूनिट वाइज मैंने सीक्वेंस में लगाए हुए है तो आपके अगर एकजाम की तयारी कर रहे हैं तो आपके एक तयारी में एक बार उस प्लैलिस्ट को जरूर देखेगा आपके एकजाम में बहुत जादा वह यूसफुल होने वाली है चलिए ज्य सामगरी आएगा कहीं लिखा हुआ और कहीं आपका सिक्षन सहायक सामगरी भी आ सकता है तो दोनों का मतलब एक ही होता है इंग्लिश में हम इनको कहते हैं ओडियो विज्वल एड्स अब यह होती क्या है अब नाम से ही आप देख पा रहे हों सिक्षन सहायक सामगरी यानि कि सामगरी ऐसे मैटिरियल्स जो कि शिक्षन में यानि कि आपकी टीचिंग की जो प्रोसेस है उसमें आपकी सहायता करते हों मतलब क्या हुआ वो सामगरी जो आपकी टीचिंग में सहायता करें वही तो सिक्षन सहायक सामगरी होई तो बस वही इसमें है उसी को हम स्रव्वे द्रश्चे सामगरी कहते हैं, ओडियो विजोल एड्स कहते हैं, देख लेते हैं आगे, कक्षा में सिक्षन के दोरान पाठ्य करम को सरल रूची कर परभावसाली बनाने के लिए स्रव्य द्रश्चे सामगरी को प्रियोग किया जाता है, इन्हें ही सिक्षन सहायक सामगरी भी कहते हैं, शिक्षन सहायक सामगरी के दोरा अधिगम को प्रभावसाली बनाया जा सकता है, और अधिगम करता को प्रोचसाहित किया जा सकता है, यन्हें कि मेन इनका जो मोटी होता है, वो देशी होता है, वो यह होता है, कि आप जो भी लेसन पढ़ा रहे हो, जो भी चैप् को easy बना देता है बहुत ज़ादा easy बना देता है उसको और साथी साथ interesting बना देता है आपने देखा होगा अगर आप normally lecture methods से कर रहे हैं जो teaching है जो learning है आप अगर normally method से कर रहे हैं lecture method से तो आप वहां पर bore हो सकते हैं लेकिन वहीं अगर कुछ teaching aids का use किया जाए तो आपको चैप्टर easy लगेगा interesting लगेगा जल्दी से ही आपको समझ में आ जाएगा और जो teaching हो पूरी वह पूरी आपकी effective होगी ठीक है ना आपको motivation भी साथ-साथ मिलता रहेगा आगे इसकी perfect definition की बात करते हैं definition की बात करें तो डेंड ने दी थी कि शिक्षन सहायक सामगरी वह सामगरी है जो कक्षा में या अन्या शिक्षन परिस्थित्यों में जो class में या फिर कोई भी ऐसे circumstances तो है जहां पर teaching learning चल रही है teaching process चल रही है हम सिखा रहे हैं आप सिख रहे हैं तो कोई भी ऐसी teaching की circumstances हो परिस्थिती हो उसमें लिखित या मोखिक रूप से पाठ्थे सामगरी को समझाने में सहायत अपरदान करती है वही बात है कि वह सामगरी वह चीजे जो की पाठ को कि इसी भी परिस्थिती में लिखित रूप से हो रिटन वक में हो या औरेली हो पाठ को समझाने में मदद करें कुल मिला कि यह है जो आपकी help करें आपकी टीचिंग में वह आपकी शिक्षन सहायक सामगरी है audio visual aids क्लासिफिकेशन देख लेते हैं सिक्षन सहायक सामगरी का वर यानि कि जिनको हम सुन सकते हैं मदद करती है लेकिन जिनको हम सुनकर मदद लेते हैं उनसे यानि कि जो हम सिर्फ सुन सकते हैं जैसे कि रेडियो हो गया ग्रामोफोन हो गया टेप रिकॉर्डर हो गया अब हम इनको क्या करते हैं सिर्फ सुन सकते हैं इनमें कुछ देख त आगे नेक्स आपका द्रश्य सामगरी यानि कि विजवल इड्स यानि कि कुछ एड्स कुछ सामगरी ऐसी होती है जिनको हम सिर्फ देख सकते हैं उनको सुन नहीं सकते हैं ठीक है जैसे कि कोई चार्ट पेपर हो गया या मैप हो गया नक्षा हो गया कोई हमने फोटो दिखा दिखा दी कोई साइलेंट पिक्चर से मतलब है जिसमें कोई आवाज ना हो ठीक है कोई मोडल हमने दिखा दिया बना तो वह सभी क्या आता है विजुल एड्स में आ जाते हैं जिनको आखों से देख सकते हैं उनको सुन नहीं सकते ठीक है ना और थर्ड नंबर पे आपका सब्सिंघ में जिनको हम से पिसकते हैं और से खिसे टीवी टीवी को देख भी सकते हैं और सबसकילו यह सकती है प्नुद खाल से चल थे गैसे लिए दिशी डिनिया वह दो नहीं जीविर है चैनल डेखिए या न्यूस चैनली टेखिए यह पता प्राइब करें नेट जाए पर हम इस नौन हम इसे लेखा का यूज होया है और ये में प्लाइफ भूल स Espakesल में कॉझे स्पेशल चैनल ले जिसमें स्विजडेस वीडियो कोई वीडियो सा कर देटेफ़ सकते हैं इंटरनेट की मदद से हम सीखते हैं तो यह सब क्या हो गया audio visual aids हो गया अब हम यहाँ पर हाम आपको पढ़ा रही है तो आप यह तो mobile पर देख रहे होंगे smartphone पर देख रहे होगे या फिर आप अपने computer पर देख रहे होंगे तो computer की सहायता से आप teaching learning कर रहे हैं तो यह आपके help करते हैं आपके लेसन को समझने में स्रव्य द्रश्य सामगरिय क्या होती है इसका अर्थ तो आपको पता चल गया होगा स्रव्य द्रश्य सामगरिय का सिधानत क्या क्या है याई कि की एड्स को सिलेक्शन कर रहे हैं तो हम हम ठियान रखना चाहिए कि कि हम किस class के लिए सिलेक्ट करते हैं। हमें बच्चों की उम्र बच्चों की जो एबिलिटी है उसकी according ही अपने ads को सिलेक्ट करना चाहिए। ठीक है ना ? अब छोटे बच्चे होंगे तो छोटे बच्चहे अनूसार चोटे सीपल सा एक्zenότε अगर आप चार्ट प्रक यूज़कामज propag तो उनको उनको कार्टून विल्ली हैं वह चार्ट प्रक व्लों करने समझार तो वो ज़ादा suitable नहीं होगा वहाँ पर आप उनकी age के अनुसार जो उने suitable है उनके according बनाएंगे तो वही सभी जितने भी age होते हैं उनका selection हमें बच्चे की ability बच्चे की उम्र क्या है उसके according करना चाहिए बच्चे के interest के हैं दूसरा होता है principle of preparation तयारी का सिधान यहने कि जो भी हम teaching age उसकी हमें पूरी तयारी होना चाहिए पहले से preparation होनी चाहिए कि किस तरह से हमें इसको यूज करना है क्या क्या इसको तरीक अपनाना है वह सारी हमारी परपरेशन पहले से होनी चाहिए next आपका परदरशन का सिधान तो महां पर वो ले लिए हमने models भी बना लिए हमारी उनकी तैयारी भी हो गई अब next step पर आता है कि हमारी presentation कैसी है हमने तैयारी अच्छी की selection अच्छा किया लेकिन जो हमने presentation है वो हम अच्छी नहीं दे पाए तो आपको audio visual aids का जो motive वो बेकार रहा उनको use करने का कोई फाइदा तो नहीं हो अगर हम उनको अच्छी से present ही नहीं कर पाए क्योंकि इनका जो motive हो क्या है बच्छों को समझ में आ सके बच्छों को lesson easy बन सके effective बन सके आसाने से समझ में आ सके लेकिन अगर हम उनको present अच्छी स नहीं कर पा रहे हैं उनको अच्छी से समझाने पारे तो वो बेकार है तो हमारी presentation जो है वो अच्छी होने चाहिए इसके बाद है principle of response यानि अनुकीरिया का सिधान यानि कि आप में teacher में और बच्छों में आपस में interaction होना ज़रूरी है आपस में क्रिया परती क्रिया होती र लगे भी है उन पर आपको पूरा control होना चाहिए और आसपास का जो एंवार्मेंटास में फिजिकल कंट्रोल है वह आपका होने चाहिए बहुत इक नहींतरण आपका होना चाहिए नेक्स आपका मुल्यांकन का सिधान्त principle of evaluation बच्चों को सासाथ evaluation भी करते रहना चाहिए मुल्यांकन भी करते रहना चाहिए तो सिधान तो हमने देख ली अब हम देखेंगे इस रव्य द्रश्चिशामागरी की विशेस्ता है क्या क्या है characteristics क्या क्या है या कहें गुन कह सकते हैं merits कह सकते हैं विशेस्ता है क्या क्या विशेस्ता है सबसे पहले है समंबंधता यानि relevance वह आपके पाठत्य वस्तू से सम्मंदित होनी चाहिए जो किसे बसे हो कोशिचा करने चाहिए मोशन का ौलाले चाहिए है रिकात्य शार्ग कावनी है घात मतल सब्सक्राइब मसं नी November 2012 में हमने से मसे इस जाहिए हम्हादे हं प्रण मेरा management zenकौन पढ़ाना है तो हमें टीचिंग मेटरल ऐसी यूज़ करने चाहिए जिसमें रियालिटी ला सकें ठीक है ना महां पर हम जैसे रेखिये गती अगर हम बतानी है लीनियर अगर स्पीड हमें बतानी है लीनियर मोशन अगर हमें बताना है तो सिंपल जो कार के मोडल साते हैं तो भी हम टीचिंग एट्स लें वह बिल्कुल रियल लगने चाहिए इसके बाद है कंपैटिबलीटी होनी चाहिए बिल्कुल अनुकूल होनी चाहिए आपके लेसन के समय की बचत Less time consuming यानि कि teaching aids जो होती है वो समय की बचत करने वाली होने चाहिए रोचक होने चाहिए इंटरस्टिंग होने चाहिए यह में विशेशता है यह रोचक होती है समय की बचत करती है अनकूल होती है यह थार्थ होती है Next हम देखेंगे सिक्षन सहायक सामगरी में दोश क्या क्या है डिमेरिट्स क्या क्या है अब कुछ सिक्षन सहायक सामगरी ऐसी होती है जो कि बहुत कोशली होती है महंगी होती है तो शिक्षा क्या होता है उनके इस्तमाल करने से बचता है क्यों महंगी होती है तेक नेक्ष है कि सिक्षन सहायक सामगरी जो है वह एक विश्य को एक वच्थतों को पढ़ाने में अधिक समय लेती है यानि कि टायम कंजूमिंग होती है यदि उसको पढ़ाने में आपको बहुत जाधा टायम लग जाता है ले लिए जिए कोई मैट्स का आप कोई भी टॉपिक ले लिए टीनक करना पाइथागोर शुरम आप ले लिए अगर हम सिंपल नॉर्मली जो ट्रेडिशनल मैथरा उससे पढ़ा रहे हैं तो बहुत जल्दी हम उसको कवर करा लेंगे वहीं अगर हम टीचिंग मेटरिल यह अन्य शिक्षन सहायक सामगरी अपने आकार में इतने बड़े हो जाते हैं कि उन्हें कख्षा में लाना मुश्किल हो जाता है यहने कोछ मोडल जो उनका साइज होता है वो बहुत बड़ा होता है हम क्लास में उनको नहीं ला सकते कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास सह सहायक सामगरी तो है परन्तु उसे प्रसूत करने के लिए उप्युक्त वातव रन नहीं मिलता तो भी वे सहायक सामगरी सहायक सामगरी बेकार हो जाती है विफल हो जाती है वेस्ट हो जाती है हमारी वे सहायक सामगरी ठीक है यानिक इसका मतलब क्या हुआ मान लीजिए आ आपके पास सारा मेट्यूयल है आपके पास प्रोजक्टर है कम्प्योटर है सब चीज है लेकिन ऐसा एक रूम नहीं है जहां पर जो एन्वार्मेंट हो वो सुटेबल हो यहां कि आपने देखा होगा अगर हम प्रोजक्टर पर बच्चों को दिखाना चाहरे हैं तो वह जो आपके पास प्रोजक्टर पर होो बच्चों को रोभी आपनेंगी आप पर पर रोक्तों यह थे तो दिखाए नहीं देगा तो आक जो टीचिंग-बकार अगर दूसरे वीडियो आपको पसंद आ रही है आपके काम आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अपने दूस्तों के साथ शेयर कीजिए वीडियो के बारे में आपके जो भी खयाल है फीडबैक्स है वह आप कमेंड बॉक्स में दे सकते हैं तो यह था आपका audio visual aids इसको आप जरूर ध्यान से देख करके जाएगा अच्छी लगए तो लाइक कीजिए जो दोस्ते चैनल पर नहीं है वह इसी तरह की और लेटेस्ट अबडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो जो भी मैं सब्सक्राइब करों उसको नोट्रिफिकिशन आप तक पहुंच जाए और आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें आज के लिए पस इतना ही मिलेंगे आने वाली वीडियो में आज के लिए धन्यों आज के लिए आज के लिए